यूपीपीएससी की ओर से दो नोटिफिकेशन जारी की गई है। सबसे पहले तो आपको बता दें कि समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी 2016 की जो मुख्य परीक्षा के बाद इसका जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था, उसके बाद इसका जो अंतिम परिणाम है वो जारी कर दिया गया है। तो आपको बता दें कि 2016 की मुख्य परीक्षा ये 22 और 23 फरवरी 2020 को करवाई गई थी। टाइपिंग टेस्ट जो हुआ था एआरओ के लिए, यानी कि सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए, वो 23, 24 और 25 फरवरी को परीक्षा करवाई गई थी। तो कुल मिला के 303 पद थे इसमें। कितने पद थे? 303 पद थे और इसमें से 260 अभ्यर्थियों को औपबंधिक रूप से सफल घोषित किया गया है और बाकी के जो तिरालीस पद बचे हुए हैं उन्हें कैरी फॉरवर्ड किया गया है, यानी कि 2021 की जो वैकेंसी है उसमें जो है जोड़ दिया गया है। तो 2021 की वैकेंसी के लिए तिरालीस पद समझ लीजिए कि बढ़ गए हैं और अंतिम परिणाम जो है वो जारी कर दिया गया है 2016 के लिए। और दोस्तों यहाँ पर एक खबर और भी है। खबर ये है कि गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज यानी कि राजकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए जो परीक्षा होनी थी 17 अप्रैल को, तो ये परीक्षा भी पंचायत चुनाव के मद्देनज़र जो है स्थगित कर दी गई है। अगली डेट अभी जो है डिक्लेयर नहीं हुई है। जो अगली डेट होगी इसकी सूचना आपको विज्ञप्ति के माध्यम से अलग से दी जाएगी। तो आपको बता दें कि ये जो उत्तर प्रदेश राजकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आयोग द्वारा पूर्व में जारी विज्ञप्ति संख्या बासठ एक डी आर एस थ्री दो हज़ार बीस इक्कीस दिनांक एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस के द्वारा, और ये परीक्षा जैसा कि आप जानते हैं सत्रह अप्रैल को संभावित थी, तो परीक्षा जो है टाल दी गई है। और अभी तक जो है ये आपकी जो जूनियर शिक्षक भर्ती परीक्षा है उसके बारे में कोई भी अपडेट नहीं है। जैसे कोई अपडेट मिलती है हम आपको सूचित करेंगे। फिलहाल देखिए अपना नुकसान आप लोग मत करिएगा, पढ़ाई करते रहिए, ये आपके काम आएगा। और अगर परीक्षा टलती है तो, तो उसके बारे में आपको सूचित करेंगे। फिलहाल स्टडी में बने रहिए। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आगे दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।